स्वागत है आप सभी का NMF News पर, मैं हूं आपके साथ ROHIT। महाराष्ट्र के चुनावी नतीजों ने एमवीए की हालत पस्त कर दी और महायुति ने शानदार तरीके से जीत दर्ज की, लेकिन एक नाम की एमवीए और महायुति से अलावा चर्चा हो रही है, वो नाम है Abu Azmi का। जी हां, समाजवादी पार्टी के नेता हैं, महाराष्ट्र में समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष हैं और वो चुनाव लड़ रहे थे मानखुर्द शिवाजी नगर से। ये वही Abu Azmi हैं जिन्होंने कहा था कि सिर्फ 8 विधायक हमें महाराष्ट्र में दे दो, फिर हम बताएंगे कि क्या होता है। Abu Azmi धमका रहे थे, कहीं ना कहीं इशारों में उनको जो बात कर रहे थे बटेंगे तो कटेंगे, जो बात कर रहे थे एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे वालों की, उन्हें Abu Azmi धमका रहे थे और 8 विधायक महाराष्ट्र वालों से मांग रहे थे। लेकिन Abu Azmi की हैसियत महाराष्ट्र वालों ने बता दी है। कैसे बताई है? क्योंकि Abu Azmi तो अपनी सीट जीत रहे हैं, अभी आगे चल रहे हैं अच्छे खासे वोट, वोटों से, और वहां पर दूसरे नंबर पर ए I am I am है, शिवसेना तीसरे नंबर पर है। तब फिर Abu Azmi को कैसे उनकी हैसियत महाराष्ट्र वालों ने बताई, ये थोड़ा समझना होगा, तो बने रहिए हमारे साथ। दरअसल 8 विधायक मांगे, 8 विधायक मांगने के बाद Abu Azmi सोच रहे थे कि वो विधानसभा में ऐसा हंगामा काटेंगे कि जो सत्ता में आएगी उन्हें काम नहीं करने देंगे, वो उन सबको जवाब देंगे जो बात कर रहे हैं हिंदू एकता की। लेकिन Abu Azmi को और akhilesh yadav को और समाजवादी पार्टी को समझा दिया अच्छे से महाराष्ट्र वालों ने कि हम तुम्हें 8 विधायक नहीं देते हैं, जाओ जो करना है कर लो। तो जो Abu Azmi खड़े, अ, खड़े होकर akhilesh yadav के सामने, अ, इस तरीके की बात कर रहे थे और कहीं ना कहीं उनका मोटो यही था कि हम हिंदुओं को बता देंगे कि क्या होगा, 8 विधायक हमारे हो गए तब। उन Abu Azmi को 8 विधायक तो दूर की बात, खुद की सीट बचाने के लाले पड़ गए और किसी तरीके से वो चुनाव जीत रहे हैं। इसी तरीके से याद होगा आपको महारा-, अ, हरियाणा का चुनाव। हरियाणा में नूह मेवात में मामन खान congress से चुनाव लड़ रहे थे। मामन खान ने उस वक्त कहा था कि अगर हमारी सरकार आई तो हम उन लोगों को यहां से भगा देंगे जिन लोगों ने हमारे खिलाफ आवाज उठाई, जिन लोगों ने हमसे लड़ाई की। मामन खान को भी हरियाणा वालों ने करारा जवाब दिया था। वहां पर भी सेम काम हुआ था। जिस तरीके से Abu Azmi जीत रहे हैं मानखुर्द शिवाजी नगर से, उसी तरीके से मामन खान भी जीत गए अपना चुनाव, लेकिन congress की जलेबी में कीड़े पड़ गए, मतलब हरियाणा से सफाया हो गया था congress को। तो वहां पर पहला जवाब दिया गया मामन खान जैसे लोगों को जो हिंदुओं को मिटाने की कसम खा रहे थे, और दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी को जवाब दिया गया महाराष्ट्र में। तो अब Abu Azmi को समझ जाना चाहिए कि मुंह खोलकर बोल देने से 8 विधायक नहीं आ जाते हैं, उसके लिए काम करना होता है, उसके लिए बात करनी होती है विकास की, उसके लिए केवल मुस्लिमों की बात करके, मुस्लिमों का तुष्टीकरण करके चुनाव नहीं जीता जाता है। तो Abu Azmi को अच्छा खासा जवाब मिल गया है और उन्हें उनकी हैसियत बता दी है महाराष्ट्र के लोगों ने। अब महाराष्ट्र की बात कर लें पूरे चुनाव नतीजों पर, 288 सीटों पर नतीजे आ रहे हैं। रुझानों में bjp ने प्रचंड बढ़त बनाई। रुझान जब धीरे-धीरे, अ, नतीजों में तब्दील हुए तो फिलहाल 220 सीटों से ऊपर वहां पर महायुति मतलब bjp प्लस जीतते हुए नजर आ रहे हैं, जिसमें से 130 सीटें तो खुद bjp की हैं। उसके बाद 50 से ज्यादा सीटें शिवसेना, अ, जीत रही, जो असली शिवसेना है एकनाथ शिंदे की। 30 से 40 सीटों के बीच में, अ, जीत रहे हैं अजीत पवार, मतलब अजीत पवार की एनसीपी। तो इस तरीके से वहां पर महायुति 220 से प्लस जा रही है। और दूसरी तरफ जो महाविकास अघाड़ी है वो 60 सीट भी नहीं पहुंच रही है। बाकी समाजवादी पार्टी का क्या हाल है वो इसी से समझ सकते हैं कि Abu Azmi को अपनी सीट बचाने के लिए कड़ी टक्कर ओवैसी की पार्टी की तरफ से मिल रही है। तो Abu Azmi को अब समझ में आ गया होगा कि 8 विधायक मांग लेने से मिल नहीं जाते हैं। तो ऐसे में बेहद दिलचस्प हैं ये, अ, चुनावी नतीजे और महाराष्ट्र में भगवा लहरा चुका है। महाराष्ट्र में प्रचंड बहुमत के साथ bjp, अ, गठबंधन आ रहा है और अब Abu Azmi को सोचना होगा कि उन्हें चुनाव किस तरीके से लड़ने हैं। मुंह खोल देने से 8 विधायक नहीं मिल जाते हैं। बने रहिए हमारे साथ, लगातार अपडेट यहां पर मिलती रहेगी।